सरकार पर यह भी इस तरह के आरोप लग रहे हैं यहाँ पर हिंदू मुस्लिम का मामला, और लगातार जैसे कन्हैया लाल हम उदयपुर में थे, कन्हैया लाल का मामला था, उसके बाद ऐसा लग रहा है कि लगातार इस सरकार ने, और ख़ास करके जो राजस्थान में हम देख रहे हैं बड़े पैमाने पर कह रहे हैं हमें योगी जैसे नेता चाहिए। कमाल की बात है कि हम कई पोस्टर बैनर्स देख रहे थे सर कि उसमें मोदी हैं, योगी हैं और उम्मीदवार है। मतलब राजस्थान में तो Uttar Pradesh का चुनाव तो हो नहीं रहा है, राजस्थान में Uttar Pradesh जैसा माहौल के योगी क्यों दिखाई देते हैं राजस्थान में?
जयप्रकाश भारद्वाज।
इधर आ जाइए जयप्रकाश, यहाँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी जी।
देखो, आपका प्रश्न बड़ा गंभीर प्रश्न है कि आज राजस्थान की जनता, प्रदेश की जनता योगी और मोदी में अपना भविष्य क्यों देखना चाहती है। बहुत बड़ा विषय, बहुत इंपॉर्टेंट विषय। अभी आप देखिए, चूंकि आप एडवोकेट हूं तो मैं उसी संदर्भ में बात करता हूं। मुस्लिम तुष्टिकरण की ये स्थिति बना रखी है भाई साहब इन्होंने। आप जयपुर में देखिए, जयपुर में आतंकवादियों ने आतंकवादी घटना की थी, उनको सजा हुई। उसके पश्चात high court में उन आतंकवादियों ने अपील फाइल की।
हम्म, हम्म।
आपको इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, high court के अंदर सरकार की तरफ से पैरवी करने के लिए सरकारी वकील नियुक्त करते हैं वो, और वो सरकारी वकील जो सरकार सत्ता में होती है वो अपने हिसाब से वकील नियुक्त करती है। वहां पर आतंकवादियों के खिलाफ लड़ने के लिए उच्च न्यायालय में वकील नहीं मिला उनको। उन्होंने जिन वकीलों को अपॉइंट किया था वो वकील नहीं गए वहां पे। भाई साहब क्या बात करते हो आप? तुष्टिकरण की यह स्थिति है, तुष्टिकरण की यह स्थिति है कि आतंकवादियों के अगर उसका विपक्ष में विरोध नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब साफ साफ यह है कि समर्थन कर रहे हैं, और वो सारे आतंकवादी बाइज्जत बरी होते हैं। इससे शर्मनाक स्थिति क्या होगी? ये अपने मन से नहीं बोल रहा मैं, आप फैक्ट देख सकते हैं, आप उच्च न्यायालय के जजमेंट देख सकते हैं।
बिल्कुल सही बात।
ये स्थिति congress सरकार ने बना रखी है। तुष्टिकरण की मतलब हद है। तुष्टिकरण मानो किसी को खुश करना चाहते हो एक सीमा होती है। आप तुष्टिकरण के चक्कर के अंदर देश विरोधी हो गए हो, धर्म विरोधी तो हुए ही हो, लेकिन देश विरोधी हो गए हो। तो ये प्रदेश की जनता सब देख रही है। मेरे से पहले कुछ भाई लोगों ने अपनी अलग-अलग बात बताई, अलग विषय, वो सारे विषय तो हैं ही हैं। उसके अतिरिक्त ये स्थिति, ये फैक्ट है, ये कोई मन से बनाई हुई बात नहीं। अखबार की सुर्खियों, अखबार के फ्रंट पेपर की news थी।
अब मैं आपको और बात बताता हूँ, तुष्टिकरण पे मैंने कुछ दिन पहले भी बताया था कि यहाँ जालोरी गेट दंगों की खाली वही घटना नहीं है, भीलवाड़ा के अंदर एक रामनवमी का कार्यक्रम होता है, बहुत शानदार कार्यक्रम होता है। तो वहाँ के जो संयोजक हैं वो रात को दस सवा दस बजे के आसपास वो वहाँ के सीआई थानेदार जो भी अधिकारी हैं, पुलिस अधिकारी, उनसे फ़ोन पे बात चलती है कि आपका कार्यक्रम बहुत बढ़िया हुआ, एकदम बहुत बढ़िया कार्यक्रम हुआ, थैंक यू है आपको कि आपका कार्यक्रम अच्छा हुआ। अच्छा, वो संयोजक हैं वो भी बोल रहे हैं, वो भी उनको कह रहे हैं कि फ़ोन पे बात कर रहे हैं कि हाँ मैडम ठीक है, आपने जो आपका पुलिस प्रशासन ने बहुत मदद किया और बहुत बढ़िया हुआ। वो, वो इनवाइट कर रहे हैं कि आप आइए, कुछ नाश्ता पानी है, कुछ लेके जाइए। अच्छा, कुछ पुलिस कर्मचारी वहाँ पे अंदर आके कार्यक्रम संपन्न होने के बाद जो स्टॉल्स एंड हो रही थी तो कुछ नाश्ता पानी ले रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद उन संयोजक के खिलाफ एफ I R.
बताइए।
आप क्या बात करते हो? तुष्टिकरण की बात है ना, तो तुष्टिकरण कोई छोटा सा शब्द नहीं है, ये एक विचार है उनका। और उस विचार के अगेंस्ट के अंदर अगर अभी भी प्रदेश की जनता खड़ी नहीं होती तो अपना दुर्भाग्य चुनने के लिए वो स्वयं दायी होगी, उसके अतिरिक्त कोई दायी नहीं होगा।
P P F P F I P F I भी है टोंक में पी एफ I का भी है।
वो आप बोलिए,
बताइए हाँ ये महत्वपूर्ण मुद्दा है।
आपके आपके साथ में थोड़ा सा और कंटिन्यू करना चाहूँगा।
हम्म
इंडिया में जिस टेररिस्ट संगठन को बैन किया गया था पीएफआई को, उसकी रैलियां टोंक और कोटा में पूरी परेड निकली थी।
हम्म हम्म
जनता में एक आतंक फैलाने के लिए स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म था वो।
जिसको पूरे इंडिया में बैन किया है,
हम्म हम्म
हाँ, पूरे इंडिया में किया था। सेकंड, अभी यहाँ एक अभी यहाँ एक एक्सीडेंट हुआ था जयपुर में, एक जनरल रोड रेज की घटना थी।
हम्म
उसमें समुदाय विशेष के लोगों ने आ, जो मार्केट था, पब्लिक पैलेस थे, उसमें दंगे फैलाने स्टार्ट कर दिए।
हम्म
सरकार ने बिना किसी पॉलिसी के 50 लाख रुपए दिए, जबकि यहाँ उदयपुर में आ, ये कन्हैयालाल हत्याकांड हुआ था, उसमें अब भी उनके बच्चों की भी कमेंट आए थे कि उनको कोई भी सहायता नहीं दी गई, जबकि सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि
हम्म। नहीं कन्हैया लाल के बच्चों को नौकरी भी दी है राज्य सरकार।
नौकरी दी है, जो आ, आ, पैसे देने की बात थी पैसे नहीं दिए गए थे, नौकरी दी है।
हेलो।
और सरकार के द्वारा ऑर्गेनाइज
हाँ विनय साहब।
वो भी दबाव दबाव में आने के बाद दी है नौकरी भी।
organise organise ऑर्गेनाइज वे में एक टेररिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं।
नहीं उसे उसे तो नौकरी दे दी लेकिन एक जो उसके साथ जो प्रत्यक्षदर्शी था वो तो चूंकि
हाँ हाँ।
हाँ, वो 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 अभी तक अभी तक अभी तक उसका मेडिकल का बिल भी नहीं दिया,
MEDIA में आया वो बेचारा विकलांग हो गया है। बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है ठीक है ठीक है, चलो मैं निकल भी गया था वैसे कोर्ट से भी।
उसका मेडिकल रिम्बर्स भी नहीं किया। आज वो गवाह है, आज कोर्ट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि कि
जो आई विटनेस है वो,
चार बजे है ना? मैं यहाँ आ गया, मीटिंग में ही आ गया।
वो आदमी उस घटना को कोर्ट के सामने बताए। उस आदमी को न तो प्रोटेक्शन है, न उसको कोई मेडिकल बिल है।
नहीं नहीं, यहाँ ये मंडप गार्डन कोर्ट के पास में, वहाँ था।
कल को अगर उसकी डेथ हो जाती है, कल को अगर उसको कोई टेररिज्म थ्रेट होती है, तो अल्टीमेटली उसका बेनिफिट उन एक्यूज को मिलेगा।
कोर्ट के पास में एक मंडप गार्डन है, वहाँ।
जो एक्यूज कन्हैयालाल के हत्यारे थे उन्हीं को अल्टीमेटली उनको बेनिफिट मिलेगा। और ये सरकार के द्वारा प्री प्लान वे में एक समुदाय विशेष के वोट बैंक को खुश करने के लिए
हम्म
खुश करने के लिए ही ये सारी की सारी पॉलिसी इन्होंने अडॉप्ट की है। और इवन सरकार, इवन जो सरकार है हमारी, पाँच सालों में मैक्सिमम ये होटलों में और हवेलियों में रही है। मैक्सिमम यहाँ आपस में बचने के लिए यहाँ दो ग्रुप थे, एक सचिन पायलट का ग्रुप था, एक यहाँ अशोक गहलोत का ग्रुप था।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो दोनों एक दूसरे की टांग खिंचाए और ऊपर से जो कठपुतली वाला जो डांस करने वाले हैं सोनिया जी और राहुल जी, वो दोनों नचा रहे थे।
हम्म।
और अपनी सरकार बचाने के लिए ये कभी जैसलमेर में, कभी जयपुर में, जनता का इनको कोई फर्क नहीं था, सिर्फ जनता अब याद आई है। अब जब राज प्राप्त करने के लिए इन्होंने राजनीति के लिए जनता को याद करना प्रारंभ किया है। राजस्थान में सबसे महंगी बिजली है, सबसे महंगी, अगर यूनिट वाइज आप देखें तो सबसे महंगी बिजली है, सबसे ज़्यादा महंगा पेट्रोल है, सबसे ज़्यादा महंगा पेट्रोल है, सबसे ज़्यादा अपराध है।
अच्छा पेट्रोल तो आपके यहाँ महँगी सबसे ज़्यादा है ही बिजली भी बिजली भी।
और इवन जो राहुल जी जब पिछली बार जब आ, आ, लोगों को राहत देने के लिए बता रहे थे, वन टू थ्री फोर गिन रहे थे, उन गिनतियों का भी कुछ नहीं हुआ। जो आ, कह रहे थे बेरो, बेरोजगारों का रोजगार देंगे, प्लस प्लस आम जो आ, किसान है, किसानों को कर्जा माफी करेंगे, कहीं भी कुछ नहीं हुआ। सिर्फ government ने, congress सरकार ने जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए महंगाई राहत कैंप स्टार्ट किया। अभी नाम है महंगाई राहत कैंप।
हम्म हम्म
आपने दुनिया भर की तो बिजली के ऊपर सेस लगा दिया, दुनिया भर के चार्जेस लगा दिए, एक जेब से आप हजार रुपए डालोगे, दूसरी जेब से पाँच हजार रुपए निकालोगे।
हम्म हम्म।
ये तो इनकी महंगाई से लोगों को यानी भ्रमित करने के लिए एक चेष्टा है।
मतलब यदि इतना यदि मुफ्तखोरी कर रहे हैं ये तो नई नई सरकार यदि आएगी तो उसके ऊपर तो बजट बहुत प्रेशर पड़ जाएगा राजकोष से।
वो पैसा उसी उसी जेब से ले ये भी जनता को बेवकूफ़ बनाने वाली। आज अगर यूनिट है नौ रुपए यूनिट के करीब है राजस्थान में, जो घरेलू कनेक्शन के नौ रुपए यूनिट है, अब उसमें सेस वगैरह मिला के और स्थायी चार्जेस वगैरह मिला के करीब एवरेजन एक यूनिट दस या ग्यारह रुपए की चार्जेस पड़ती है।
हाँ हाँ
अब उसमें कह दिया आपने हमने दो सौ रुपये यूनिट फ्री कर दी, अब तो फ्री कर दी तो भी उसके एवरेज रेट सात या आठ रुपये है।
हाँ हाँ
आप फ्री भी कर रहे हो तो भी सात आठ रुपये पड़ रही है। तो ये पॉलिसीज यानी सिर्फ वोट बैंक के लिए इन्होंने सारा सारा।
अरे सर ये दोनों जो आ, ये जो ब, ब, आप बताएँगे ना ये दोनों में जो टकराहट चल रही है चाहे पायलट साहब हों या फिर गहलोत साहब हों इसका कुछ इम्पैक्ट है क्या? आप लग रहा है कि
दोनों में गुटबाजी तो है ही।
हम्म
फालतू की स्कीमें निकालते रहते हैं। अभी जैसे government ने एक स्कीम निकाल दी, राजस्थान government हॉस्पिटल स्कीम, जिसमें फ्री में मेडिसिन दे, देते थे।
इधर घूम के हाँ।
उसकी कंडीशन ये हो गई जहाँ जहाँ मेडिकल स्टोर वालों को उनको रीपेमेंट नहीं हो रहा, तो उन्होंने मेडिसिन देना बंद कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
अब पेशेंट जाता हॉस्पिटल में, दुकान पे चक्कर काटते रहो, उनको दवाइयाँ नहीं मिल रही।
हम्म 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 हम्म
और तुष्टिकरण की राजनीति तो है, है भी है ही इनकी।
अच्छा, तुष्टि, तुष्ट जी।
आप देखिए, rbi की रिपोर्ट देखेंगे तो राजस्थान के ऊपर वर्तमान में कर्जा बढ़कर पाँच लाख तैंतालीस हजार करोड़ रुपए का कर्जा आज राजस्थान सरकार के ऊपर है। आने वाली सरकार के ऊपर ये इतना बड़ा कर्जा जनता के, ये जनता का पैसा है और जनता का पैसा का दुरुपयोग ये कर रहे हैं। मतलब कोई किसी तरह के नहीं, छह सौ छह सौ करोड़ रुपए मदरसाओं के डेवलपमेंट में लगा रहे हैं। क्या दूसरी जगह इसे स्कूल डेवलप नहीं कर सकते, हॉस्पिटल डेवलप नहीं कर सकते? पर नहीं, इनको अपनी वोटों की राजनीति करनी है और सिर्फ तुष्टिकरण इस राज्य में कैसे पनपा रहे उसके ऊपर ध्यान, ध्यान करना। छह सौ मतलब आप rbi के आंकड़े देखना, मैं ये मन से नहीं कह रहा हूँ, rbi की रिपोर्ट है। आज जिस तरीके से भाई साहब ने कहा कि सरकारी दुकानों पर दवाएं उपलब्ध नहीं आ रही, आज सारे सरकारी डिपार्टमेंट्स में जाके देखें एक भी मेडिकल स्टोर पे दवाएं उपलब्ध नहीं है। जो बुजुर्ग आदमी जो घूम रहा है, परेशान हो रहा है और दवाई के लिए मोहताज है, आज उसकी पीड़ा देखिए। आप मुफ्त में मत बांटिए और उसको दवाई समय पे दे दीजिए। बिजली का बिल के हम माफ़ कर रहे हैं, सौ सौ यूनिट माफ़ कर रहे हैं। आपको मैं वर्तमान सरकार के मुख्यमंत्री से निवेदन करूंगा कि आप जनता पर रहम कीजिए, मुफ्त में मत दीजिए, पर पैसे ले लीजिए, पर बिजली तो पूरी दीजिए।
अब तो अब तो ये आग्रह करने का समय भी नहीं रहा वकील साहब।
बिज, बिजली भी पूरी दे, बिजली तो पूरी दे देते। मतलब इन छः महीनों में जो जो इन्होंने तांडव रचा है, जो जो यहाँ की जनता के साथ बेवकूफ़ बनाने के लिए पूरे साढ़े चार साल, अब ये कह रहे हैं दो, दो दो हज़ार रुपये हम किसानों के माफ़ करेंगे। इनको बोलिए दो दो हज़ार रुपये ये जब स्टार्टिंग में आए थे तब इन्होंने कहा था कि हम माफ़ करेंगे। साढ़े चार साल तक तो वो पैसे खाए खुद ने, और आज जब सरकार जारी है तो इन्होंने घोषणा की कि हम दो हज़ार रुपये देंगे। वो दो हज़ार कब देंगे? कब जब इन्होंने घोषणा की उसके एक महीने डेढ़ महीने बाद में आचार संहिता लग जाती है। आचार संहिता लगते ही इनके पास तो कुछ रहा, रहा नहीं। अब ये देंगे कैसे? सिर्फ और सिर्फ जनता को बेवकूफ़ बनाने का इनका एक उद्देश्य है, उसकी ये पूर्ति कर रहे हैं।
बेवकूफ़ बनाने की बात मैं आपको बताऊँ ना, जैसे भाई साहब ने बताया कि, और ये वास्तव में स्थिति जो आम नागरिक हूँ मैं, जो आम नागरिक के भाव हैं, मैं आपको दो लाइन में सुनाता हूँ कि धर्म के अनूठे अनुष्ठान के लिए, संस्कृति के पावन अभियान के लिए, यानी हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान के लिए सारे अवरोधों को मिटा के रहेंगे। हम भाजपा की सरकार ला के रहेंगे, हम भाजपा की सरकार ला के रहेंगे। congress को एक चुनौती देते हुए दो शब्द और कहता हूं कि भ्रष्टाचारी congress, तुझे यह ध्यान नहीं है, ये राजस्थान वीरों का प्रदेश है, कोई भ्रष्टाचार की दुकान नहीं है। इस भ्रष्टाचार की दुकान पर ताला लगवा के रहेंगे। हम भाजपा की सरकार सत्ता में ला के रहेंगे, congress को सत्ता से हटा के रहेंगे, congress को सत्ता से हटा के रहेंगे। ये भाव हर हिंदू के मन में है। क्यों?
हिंदू सभी धर्मों का सम्मान करता है, लेकिन उसके अधिकारों के ऊपर आघात पहुंचेगा तो उसको कभी सहन नहीं करता। ये सदियों से पता है और सदियों तक खबर रहेगी। हिंदू ने जब अपने ऊपर आक्रमण होते हुए देखा है तो उसने अच्छे अच्छों को मिट्टी चखा दी है। इसलिए मैं आपको कहता हूँ, ये हमारे सामान्य भाव हैं लोगों के कि congress की तुष्टिकरण की नीति, बाकी तो उनके लक्षण है ही खराब। ये अपनी नीतियों की वजह से सत्ता से दूर जाएंगे और भगवान प्रभु से कृपा रहे प्रभु की कि कभी ऐसी विचारधारा सत्ता में नहीं आए। बात congress की नहीं है, बात उस विचारधारा की है जो congress के जड़ मन और तन के अंदर बस चुकी है। उस विचारधारा को ये परिवर्तन करने के खिलाफ है। ये खिलाफ किसके हैं? उस विचारधारा को परिवर्तित करने के खिलाफ। अगर उस विचारधारा पे ये चल रहे, चलने की जगह तो आगे बढ़ रहे हैं, अब भाग रहे हैं उस।
congress जो हार रही है वो तुष्टिकरण के कारण है।
बिल्कुल
तो मतलब ये रिपोर्ट आने के बाद भी यदि congress, तो क्यों, मतलब भाई congress को भी तो सत्ता चाहिए।
ये बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली आपने, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली आपने, बहुत अच्छी बात बोली मनीष जी। जब उनको पता है, जब उनको रिपोर्ट आ गई है कि देखो तुम ये मत करो, उसके बाद भी वो कर रहे हैं। इसलिए मैं क्या, मैंने कहा ये अपनी विचारधारा पे पूरे जोर से, पुरजोर रूप से खड़े हुए हैं। कोई इनको पता है तुष्टिकरण की नीति की वजह से इनको राजनीतिक हानि हो रही है, लेकिन उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि ये एक वर्ग विशेष के लिए ही कहना चाहते हैं। अच्छा, इनके तो खुद प्रधान आके कह के गए थे हिंदू और हिंदुत्व को समाप्त करके रहेंगे। इनके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं खड़गे जी, उन्होंने क्या कहा था?
हम्म,
अगर मोदी सरकार आती है तो सनातन धर्म शक्तिशाली होगा। अरे सनातन धर्म तो सर्व तो सुखिना सर्वे संतु निरामया की परिकल्पना को लेके चलता है।
अरे सर, मगर आपका जो स्टेट है वो तो संवाहक रहा है सनातन का, मतलब सबसे बड़ा ध्वजवाहक यदि मुगलों के अत्याचार से बचाने में बड़ी भूमिका राजस्थान की रही है। अगर सबसे ज़्यादा तुष्टिकरण अत्याचार, कन्हैया लाल वाली घटना भी राजस्थान जैसे राज्यों में क्यों होती है फिर?
वो इसीलिए, इसी वजह से होती है क्योंकि पता है कि उनकी समर्थित विचारधारा की सरकार सत्ता में है। आप देखिए, अच्छा मैं नहीं, मैं नहीं कह रहा, ये तथ्य कह रहे हैं। जब congress सरकार थी सत्ता में, केंद्र की सत्ता में, तब कितनी आतंकवादी घटनाएं होती थी अपन सबको पता है। जगह जगह, गांव गांव, शहर शहर, राज्य राज्य, हर स्टेट के अंदर ऐसा कोई स्टेट अछूता नहीं रहा जहां पे घटनाएं नहीं हुई। क्यों? क्योंकि जैसे ही मोदी जी की सरकार आई, ये सारी घटनाएं बंद क्यों हुई? क्योंकि उनको पता है जब उनकी विचारधारा की समर्थित सरकार केंद्र में उनकी सुरक्षा के लिए बैठी है। मैंने आपको घटना बताई अभी, मैंने अभी जयपुर high court के अंदर जो आतंकवादी को दोष मुक्त क्यों किया गया? क्यों? क्योंकि उस विचारधारा की सरकार के सरकार सरकारी वकीलों ने माननीय उच्च न्यायालय के सामने पैरवी नहीं की तरीके से।